आज तक जितनी भी बार आपने आस्मान में चांद को देखा होगा हर बार आपको सिर्फ फ्रंट साइड ही दिखी होगी जबकि मून लगातार रोटेट कर रहा है फिर ऐसा क्यूं होता है ऐसा टाइडल लॉक की वदा से होता है यानि कि जिस स्पीर से मून रोटेट कर रहा है उतनी स्पीर से मून अर्थ के भी चक्कर लगा रहा है जिससे मून की बैक साइड अर्थ की तरफ फेस करी नहीं पाती और हमेशा एक ही साइड दिखती है मून पीछे से कैसा दिखता है मैं आपको दिखाता हूँ मून की बैक साइट की फोटो हमें लूना 3 ने 1959 में भेजी थी लेकिन अब तो काफी क्लियर मिल चुकी है अच्छा लगा तो लाइक कर दो